हेलो फ्रेंड्स, मैं SHAHEEN HASAN, ONPASSIVE की proud founder and Asma Rajput ONPASSIVE की प्राउड फाउंडर। हम दोनों ही अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात है, आज जो हमारा अपडेट है वो बहुत ही स्पेशल है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डाटा सेंटर्स। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे डाटा सेंटर के बारे में। और आप सब जानते हैं कि डाटा सेंटर मंडे लाइव होने जा रहा है। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पर आप अगर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और ये सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि आज डाटा सेंटर से रिलेटेड मेरे पास काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए और मुझे लगा कि एक छोटा सा वीडियो हम ऑन, अ, डाटा सेंटर के रिगार्डिंग बना सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं, देखिए ONPASSIVE। ONPASSIVE वाकई में एक ऐसी कंपनी है जिसमें हम हमेशा बात करते हैं डन डील। तो डन डील जब आपके सामने नाम आ जाता है तो, तो दिमाग में क्लिक आता है कि ज़रूर कुछ ना है, कुछ तो है ऐसा यहाँ पर जो कि डन डील कहा जा रहा है। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए कोई भी कंपनी बनती है या कोई भी काम हम शुरू करते हैं तो उसमें चैलेंजेस भी आते हैं। वो चैलेंजेस पैसे को लेकर भी हो सकते हैं, काम को लेकर भी हो सकते हैं, एम्प्लॉयज़ को लेकर भी हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज हमारी ONPASSIVE कंपनी जो है ऑलमोस्ट पूरी तरह से रेडी है, जैसा आप सब लोग देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स बात करते हैं डाटा सेंटर की। तो डाटा सेंटर के लिए तो ऐश ने खुद कहा कि डाटा सेंटर जो है ONPASSIVE के, वो ONPASSIVE का एक दिल है। मतलब जब कहते हैं ना किसी चीज़ की जो धड़कन होती है, जो उसकी जान होती है, वो उसके दिल में होती है। तो वो वाकई में डाटा सेंटर्स ONPASSIVE का एक दिल है। और सबसे बड़ी बात ये भी कहेंगे दोस्तों, आ, डाटा सेंटर बनने में वक्त ज़रूर लगता है, लेकिन हमारे जो ONPASSIVE के डाटा सेंटर थे फ्रेंड्स, वो सब पिछले ए-, डेढ़ पौने दो साल से जो है बन रहे थे और आज वो आपके सामने रेडी हैं। ये है कि देखिए ऐश सर ने बताया था हमें कि जब हम डाटा सेंटर की एक डेट डिसाइड कर रहे थे कि डाटा सेंटर हमारे कब तक बन जाएंगे, तो एक एक्सपेक्टेड डेट जो वो था उनका प्लान, तो ये था कि सितंबर 2022 तक बनेंगे। लेकिन दोस्तों गुड न्यूज़ कितनी अच्छी है हमारे पास कि वक्त से पहले, यानी कि समय से पहले, जो कि हमारा सितंबर की डेट थी, लेकिन आज वो डाटा सेंटर पे जो लोग काम कर रहे थे, जो लोग उसको बना रहे थे, उनकी स्पीड इतनी फास्ट रही कि आज डाटा सेंटर आप देख रहे हैं जून में ही हमारे डाटा सेंटर्स रेडी हो चुके हैं। सो ये हमारे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है दोस्तों। और समझने की बात यह है कि देखिए जिस काम में वक्त लगता है और पैसा लगता है तो वो काम डेफिनेटली बहुत अच्छा होता है। और ONPASSIVE के जो डाटा सेंटर्स हैं दोस्तों, वो बहुत सारी मतलब डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे डिफरेंट डाटा सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। और डाटा सेंटर्स की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है, क्या ऐसी बात है जो हमें डाटा सेंटर चाहिए? दोस्तों आज आप देख रहे हैं कि ONPASSIVE का जो फैमिली है वो 1.3 मिलियन हो चुका है। तो आप सोचिए कि इतने लोगों का डाटा, इतने लोगों की जो सारी चीज़ें हैं वो कहाँ जाएंगी। सो हमें एक बैकअप चाहिए, जो कि जैसे कभी-कभी आप देखते हैं दोस्तों, हमारे जो मोबाइल्स हैं उनमें हमारे इतने सारे फ़ोटोज़ हो जाते हैं, इतने सारे वीडियोज़ हो जाते हैं, तो जो हमारा उसका रैम होता है और जो हमारा जीबी कार्ड होता है वो हमें उसकी वैल्यू बढ़ानी पड़ती है, हमें उसको बड़ा करना पड़ता है। जैसे अगर मान लीजिए किसी का सोलह जी बी का है तो उसको जो है उसको बत्तीस जी बी अपनी मेमोरी लेनी पड़ती है, या फिर किसी का बत्तीस जी बी है तो उसको जो है चौंसठ जी बी, then फिर इस तरह से जो जी बी हमारा बढ़ता रहता है। तो वो जी बी क्या है बेसिकली, वो हमें उसको अपनी स्टोरेज को बढ़ाते हैं हम, ताकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोटोज़ आ सके, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे मोबाइल में वीडियोज़ रह सकें। तो जो भी हमारे मेमोरेबल थिंग्स होती हैं वो हम वहाँ पर स्टोर करके रखते हैं। इसी तरह दोस्तों हमारे जो कंप्यूटर्स होते हैं, जो हमारे सीपीयू होते हैं, उनके लिए भी हमें हार्ड डिस्क की ज़रूरत पड़ती है और उस हार्ड डिस्क में जा करके हम अपना 500 जीबी का डाटा तक सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों 500 जीबी, 1000 जीबी, इस तरह से दोस्तों हम अपना डाटा हार्ड डिस्क में सेव कर सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों जब कुछ बहुत बड़ा कुछ हो रहा है तो आप सोचिए जब 1.3 मिलियन लोगों का डाटा हमें सेव करना है तो उसके लिए हमें बड़े-बड़े डाटा सेंटर्स चाहिए होते हैं। तो डेफिनेटली ONPASSIVE ने एक बहुत बड़ा जो है डाटा सेंटर तैयार कर लिया है और जो कि आपको पता है कि मंडे हमारा डाटा सेंटर दोस्तों लाइव होने वाला है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं सेकंड डाटा सेंटर की भी तैयारी चल रही है, क्योंकि शायद एक से काम ना चले तो सेकंड डाटा सेंटर भी हमारे लिए हम उसकी जगह देख चुके हैं। आ, दोस्तों मैं आपको बताऊं, ऐसे आ, कुछ ऐसा है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि ONPASSIVE के, जो कि डाटा सेंटर के साथ ही लॉन्च कर सकते हैं हम। कुछ बड़े-बड़े प्रोडक्ट्स हैं उनको हम डाटा सेंटर आ जाएगा उसके बाद ही लॉन्च कर पाएंगे। जैसे कि हमें ऐश सर ने भी बताया कि कुछ प्रोडक्ट हमारे बड़े हैं जिनको हम बिना डाटा सेंटर के लॉन्च नहीं कर सकते, यानी कि वहाँ पर उनका स्टोरेज जो है काफ़ी ज़्यादा है तो हमें डाटा सेंटर का रिक्वायर्ड है। साथ ही साथ दोस्तों जब डाटा सेंटर बनने बनने में जो वक्त लगा वो भी हमें बहुत जल्दी मिल गया है, जिसका कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, लेकिन वो हमारी सर्विसेज को देखते हुए बहुत जल्दी हमारे हाथों में आ गया है। ऐसा नहीं है कि ONPASSIVE के डाटा सेंटर के साथ ही लॉन्च होगी। बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि डाटा सेंटर लॉन्च हो जाएगा तो हो सकता है उसके बाद ONPASSIVE लॉन्च हो जाए। दोस्तों ऐसा अभी कुछ भी नहीं है, क्योंकि आप लोग ये देखिए कि अभी वो हमें ऐश सर बताएंगे कि हमारा ONPASSIVE कब लॉन्च होगा। लेकिन हाँ, कुछ प्रोडक्ट हमारे ऐसे हैं जो कि हम डाटा सेंटर आने के बाद ज़रूर लॉन्च कर देंगे और हो सकता है दोस्तों ONPASSIVE लॉन्च हो जाए, बट not sure, क्योंकि वो हमें वाकई में ऐश सर बताएंगे। तो आप लोग अपना माइंड सेट रखिए। और डाटा सेंटर के लिए ये भी कहा जा रहा है दोस्तों पूरा गेम चेंजर है, मतलब अब आने के बाद बहुत कुछ चेंज होगा और कॉस्ट की भी सेविंग करेगा वो, जितना हमारा अदर हम कंपनीज को देते थे, जैसे हम कंपनी को पे करते थे, तो उसका जो अब हमारा कॉस्टिंग है वो हमारा सेफ हो जाएगा। और ऐसे ने बोला कि कुछ ऐसे लीडर्स हैं जिनको कि हम स्पेशली डाटा सेंटर के बारे में उनके साथ डिस्कशन करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि कुछ कंपनी की पॉलिसीज़ होती हैं, कुछ प्राइवेसी होती है जो कि हम सबको डाटा सेंटर की डिटेल्स नहीं बता सकते। लेकिन दोस्तों कुछ अच्छे लोग हैं जो कि उभर के सामने आ रहे हैं और उनकी एक कोर कमेटी बनाई गई है, उनके साथ वो जो लोग डेडिकेशन के साथ ONPASSIVE को कर रहे हैं, बिल्कुल पॉजिटिव हैं, उन्हीं लोगों के साथ डिस्कशन किया जाएगा। और साथ ही साथ कुछ लोग ऐसे हैं जो कि वाकई आज भी आप देखते हैं कि ONPASSIVE को कुछ भी बोलते रहते हैं, तो ऐसे लोगों की बातों में नहीं आना है, उनको नहीं सुनना है, क्योंकि आपको पता है हमारा आईपी ट्रैकर हर बात को ट्रैक कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है, कौन कैसे बोल रहा है, किस वेबिनार में क्या हो रहा है, तो हर चीज़ पर आईपी ट्रैकर की नज़र है। तो फ्रेंड्स, डाटा सेंटर आने के बाद आपकी जो वेबसाइट है, डोमेन जो आपका रेडी होना है वो भी रेडी हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें आपके पास डाटा सेंटर आने के बाद आ जाएंगी। हम लोग हमेशा कहते हैं कि ONPASSIVE की वैल्यू को समझिए, ONPASSIVE को समझिए और डाटा सेंटर जो आ रहे हैं दोस्तों उनकी वैल्यू को समझिए कि कितना बड़ा डाटा सेंटर हमारे यहाँ तैयार हो रहा है। यहाँ तक कि फाउंडर्स की वैल्यू को समझिए, अगर आप एज अ फाउंडर हैं यहाँ पर तो आप फाउंडर की वैल्यू को भी समझिए। साथ ही साथ दोस्तों मैं फिर एक बार आपको रिमाइंड करा देती हूँ, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमारा जो फाउंडरशिप का रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट है वो तेईस तारीख तेईस तारीख दिन में साढ़े बारह बजे, दिन में साढ़े बारह बजे तक है, बिल्कुल लास्ट टाइम। तो बिल्कुल जितने भी आपके नियर डियर्स हैं, आपके रिलेटिव्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, जो आपको लगता है कोई नीडी पर्सन है, तो वो उन सभी को दोस्तों आप अपनी ONPASSIVE की प्राउड फाउंडरशिप ज़रूर दिलाएं ताकि उनके सपने भी साकार हो सकें। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं दोस्तों आज वाकई में बहुत परेशान हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि वो लोग अगर इसकी फाउंडरशिप लेते हैं, जैसे कि आप सब जानते हैं कि बहुत सारे लोगों ने अपना गोल्ड सेल करा, बहुत सारे लोगों ने साइकिल बेची, किसी ने कुछ करा, किसी ने कुछ करा और ONPASSIVE की फाउंडरशिप ली। लेकिन आने वाले वक्त में दोस्तों वो लोग जिनको आज आप ONPASSIVE की फाउंडरशिप दिलाएंगे, डेफिनेटली वो आपको दुआ देने वाले हैं कि आपने इतना अच्छा उनके लिए फ्यूचर कर दिया, क्योंकि आप सब जानते हैं ये फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है और आपकी जनरेशन टू जनरेशन जो है इस बिजनेस का फ़ायदा उठाने वाली है। सो, दोस्तों स्टे ट्यून। और अब मंडे है, मंडे आ रहा है तो हम लोग सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं क्योंकि डाटा सेंटर हमारे आ रहे हैं, उसके बारे में आपको पता है मंडे जो है राउंड द टेबल सेशन भी रहेगा और हो सकता है हमें राउंड द टेबल सेशन में बहुत सारे अपडेट्स मिलें। So thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much, bye bye.